हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम उत्तर प्रदेश का मंत्रिमंडल जानेंगे कि उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल में कितनी प्रकार के मंत्री होते हैं और किस मंत्री के पास कौन सा विभाग है। और एक बात दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि जो अभी हाल ही में इंटरव्यू हुआ था जूनियर असिस्टेंट का, तो उसमें इस टॉपिक से कई अभ्यर्थियों से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, कौन से मंत्री पूछे गए थे, वो सब हम इस वीडियो में आपको आगे बताएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि मंत्रिपरिषद होता क्या है। देखिए, चुनाव के बाद जब सरकार का गठन किया जाता है तो सरकार चलाने के लिए कुछ लोगों की आवश्यकता होती है जो सभी प्रकार के निर्णय लेते हैं। इन सभी व्यक्तियों के समूह को मंत्रिपरिषद कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखते हैं मंत्रिपरिषद के प्रकार, यानी कि मंत्रिपरिषद में मंत्री कितने प्रकार के होते हैं ये जानते हैं। ये देखिए, मंत्रिपरिषद में चार प्रकार के मंत्री होते हैं जो अपने अपने पद के अनुसार विभाग के कार्य का निष्पादन करते हैं। यह इस प्रकार हैं। कौन कौन से? पहला तो होता है कैबिनेट मंत्री, और दूसरे होते हैं राज्य मंत्री, और तीसरे होते हैं स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री, और चौथे होते हैं उपमंत्री। तो इस वीडियो में हम आपको कैबिनेट मंत्री और राज्य मंत्री, इन दो मंत्रियों के बारे में बताएंगे कि कैबिनेट मंत्री में कौन-कौन से मंत्री हैं और उनके पास कौन सा विभाग है, और राज्य मंत्री बताएंगे, क्योंकि ये दो प्रकार के मंत्री जो हैं यही इम्पोर्टेंट होते हैं और यही पूछे जाते हैं। सबसे ज़्यादा अगर इम्पोर्टेंट की बात की जाए तो दोस्तों कैबिनेट मंत्री ये जो है ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। कैबिनेट मंत्री से क्वेश्चन अधिकतर पूछे जाते हैं और राज्य मंत्री से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो दो प्रकार के मंत्री जो हैं उनके बारे में हम डिटेल से बताएंगे आपको। चलिए आगे देखते हैं। देखिए, कैबिनेट मंत्री, मुख्यमंत्री सबसे योग्य मंत्रियों को कैबिनेट मंत्री के रूप में चुनता है। जो मुख्यमंत्री होते हैं वो कैबिनेट मंत्री को चुनते हैं। कैबिनेट सरकार के सभी निर्णयों के लिए बैठक करती है। इस बैठक में लिए गए निर्णय ही सरकार को दिशा निर्देश प्रदान करते हैं। कैबिनेट मंत्री को अन्य मंत्रियों की तुलना में अधिक शक्ति और सुविधा प्रदान की जाती है। कैबिनेट की प्रत्येक बैठक में सभी कैबिनेट मंत्री का पहुंचना अनिवार्य रहता है। अब देखते हैं राज्य मंत्री। कैबिनेट मंत्री के सहयोग के लिए राज्य मंत्री पद का निर्माण किया गया है। इस पद पर व्यक्ति कैबिनेट मंत्री के निर्देशानुसार कार्य करता है। राज्य मंत्री कैबिनेट मंत्री की बैठक में भाग नहीं ले सकता है। जो राज्य मंत्री होते हैं वो कैबिनेट मंत्री की अगर कोई बैठक हो रही है तो वहाँ पर भाग नहीं ले सकते हैं। विशेष परिस्थिति में वह कैबिनेट में भाग ले सकता है, लेकिन विशेष परिस्थिति में जो राज्य मंत्री होते हैं वो भी कैबिनेट मंत्री की बैठक में भाग ले सकते हैं।
अब देखते हैं स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री ये क्या होते हैं। इस पद पर व्यक्ति अपने विभाग का प्रमुख होता है। यह कैबिनेट मंत्री के अधीन नहीं होता है। यह अपने विभाग की रिपोर्ट मुख्यमंत्री को देता है। मुख्यमंत्री इसके लिए किसी विशेष मंत्री को भी नियुक्त कर सकते हैं। जब कैबिनेट की बैठक में स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री के विभाग से संबंधित चर्चा करनी होती है, उस समय स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री को बैठक में उपस्थित रहना अनिवार्य रहता है। तो ये तो आपने जाना स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री के बारे में। अब चलिए देखते हैं उप उपमंत्री। उपमंत्री कौन होते हैं? किसी मंत्री के सहयोग के लिए उपमंत्री पद का निर्माण किया गया है। यह अपने वरिष्ठ मंत्री का कार्यभार देखता है तथा उनकी अनुपस्थिति में वह संपूर्ण विभाग के प्रमुख के रूप में कार्य करता है। तो जो उपमंत्री होते हैं वो जो है किसी मंत्री के सहयोग के लिए बनाए जाते हैं और जब जो उनके वरिष्ठ मंत्री होते हैं उनके कार्यभार को वो देखते हैं और अगर वो अनुपस्थित होते हैं तो उनकी जगह पे वो कार्य करते हैं। तो ये होते हैं उपमंत्री। चलिए अब देखते हैं कैबिनेट मंत्री उत्तर प्रदेश के कि किस मंत्री के पास कौन सा विभाग है। सबसे पहले हैं योगी आदित्यनाथ। ये माननीय मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में, हमारे प्रदेश के ये मुख्यमंत्री हैं और इनके पास कौन-कौन से विभाग हैं ये देखिए। गृह, आवास एवं शहरी नियोजन, राजस्व, खाद्य एवं रसद। दोस्तों ये खाद्य एवं रसद जो यहाँ पे विभाग है, ये इंटरव्यू में एक अभ्यर्थी से पूछा गया था कि खाद्य एवं रसद विभाग किस मंत्री के पास है। ठीक है दोस्तों, और कौन सा विभाग इनके पास है? खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन, अर्थ एवं संख्या, भूतत्व एवं खनिकर्म, बाढ़ नियंत्रण, कर निबंधन, कारागार, सामान्य प्रशासन, सचिवालय प्रशासन, गोपन, सतर्कता, नियुक्ति, कार्मिक, सूचना, निर्वाचन, संस्थागत, वित्त नियोजन, राज्य संपत्ति, नगर भूमि। इनके पास कई तरह के बहुत ही ज़्यादा संख्या में विभाग हैं, लेकिन सभी इम्पोर्टेंट हैं। ये मत समझना कि ये नहीं पूछे जा सकते हैं। जो शुरू में हमने आपको बताया वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो नीचे हैं वो भी आपको पढ़ने हैं। उत्तर प्रदेश पुनर्गठन समन्वयन, प्रशासनिक सुधार, कार्यक्रम कार्यान्वयन, राष्ट्रीय एकीकरण, अवस्थापना, भाषा, बाह्य सहायतित परियोजना, अभाव सहायता एवं पुनर्वास, लोक सेवा प्रबंधन, किराया नियंत्रण, उपभोक्ता संरक्षण, बांट, माप विभाग और प्रोटोकॉल। ये इतने तरह के जो विभाग हैं वो हमारे माननीय मुख्यमंत्री के पास हैं।
आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जो कि आपको रिवीजन करने में ज़्यादा ठीक रहेगा। चलिए अगले देखते हैं, श्री केशव प्रसाद मौर्य। ये उप मुख्यमंत्री हैं और इनके पास कौन-कौन से विभाग हैं? लोक निर्माण, खाद्य प्रसंस्करण, मनोरंजन कर और सार्वजनिक उद्यम, ये इनके पास विभाग हैं। अगले हैं डॉक्टर दिनेश शर्मा, ये भी उप मुख्यमंत्री हैं और इनके पास विभाग कौन-कौन से हैं? माध्यमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, इलेक्ट्रॉनिक्स, सूचना प्रौद्योगिकी, इनके पास इतने विभाग हैं। अगला है श्री सूर्य प्रताप शाही, ये जो मंत्री हैं कैबिनेट मंत्री, इनके पास कौन से विभाग हैं? इनके पास हैं कृषि, कृषि शिक्षा और कृषि अनुसंधान, इनके पास ये विभाग है। वो आपसे इस तरह से पूछेंगे कि उत्तर प्रदेश में कैबिनेट मंत्री में कृषि का विभाग जो है, कृषि विभाग, वो किसके पास है या कृषि के कौन मंत्री हैं, तो आप बता देंगे कि श्री सूर्य प्रताप शाही। अगले जो मंत्री हैं वो हैं श्री सुरेश खन्ना। सुरेश खन्ना, इनके पास कौन सा विभाग है? वित्त, संसदीय कार्य और चिकित्सा शिक्षा, इनके पास ये विभाग हैं। अगले हैं श्री स्वामी प्रसाद मौर्य, ये कैबिनेट मंत्री हैं ये भी, और इनके पास कौन-कौन से विभाग हैं? श्रम, सेवा योजना और समन्वय, इनके पास ये विभाग हैं। अगले जो मंत्री हैं वो हैं सिटी श्री सतीश महाना, इनके पास है औद्योगिक विकास मंत्रालय के ये मंत्री हैं। अगले हैं श्री दारा सिंह चौहान, इनके पास कौन सा मंत्रालय है? वन, पर्यावरण, जंतु उद्यान, इनके पास ये विभाग है। अगले मंत्री हैं श्री रमापति शास्त्री, इनके पास है समाज कल्याण, अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण। ये भी दोस्तों इम्पोर्टेंट है कि समाज कल्याण किसके पास विभाग है, तो ये श्री रमापति शास्त्री के पास में ये विभाग है। अगले हैं श्री जय प्रताप सिंह, इनके पास है चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, परिवार कल्याण, मातृ एवं शिशु कल्याण। ये दोस्तों आपको बता दें, ये पूछा गया था कि चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री कौन है उत्तर प्रदेश में, कैबिनेट मंत्री, तो श्री जय प्रताप सिंह हैं। अगले हैं श्री ब्रजेश पाठक, इनके पास कौन-कौन से विभाग हैं? विधायी, न्याय, ग्रामीण, अभियंत्रण सेवा।
अगले हैं श्री लक्ष्मी नारायण चौधरी, इनके पास हैं दुग्ध विकास, पशुधन और मत्स्य। अगले हैं श्री श्रीकांत शर्मा, ये हैं ऊर्जा, अतिरिक्त ऊर्जा स्रोत, यानी कि ऊर्जा जो मंत्रालय है वो श्रीकांत शर्मा के पास है। अगले जो मंत्री हैं वो हैं श्री राजेंद्र प्रताप सिंह, इन्हें मोती सिंह भी कहते हैं। तो इनके पास मंत्रालय है ग्राम्य विकास, समग्र ग्राम विकास। अगले मंत्री हैं श्री सिद्धार्थनाथ सिंह, इनके पास कौन कौन से विभाग हैं? खादी एवं ग्रामोद्योग, रेशम उद्योग, वस्त्र उद्योग, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम। इतने विभागों को जो है ये सिद्धार्थनाथ जी देखते हैं। और एक और इनके पास जो विभाग है वो है निर्यात प्रोत्साहन, एनआरआई और निवेश प्रोत्साहन। अगले मंत्री हैं श्री मुकुट बिहारी वर्मा, इनके पास कौन सा विभाग है? सहकारिता। अगले मंत्री हैं श्री आशुतोष टंडन, इनके पास है नगर विकास, शहरी समग्र विकास, नगरीय रोजगार एवं गरीबी उन्मूलन। ये इतने मंत्रालय के मंत्री हैं। श्री नंद गोपाल गुप्ता, इनके पास कौन कौन से विभाग हैं? नागरिक उड्डयन, राजनैतिक पेंशन, अल्पसंख्यक कल्याण और मुस्लिम वक्फ एवं हज। अगले मंत्री हैं डॉक्टर महेंद्र सिंह, ये जल शक्ति मंत्री हैं। अगले हैं श्री सुरेश राणा, ये गन्ना विकास और चीनी मिल, जो गन्ना विकास और चीनी मिल का मंत्रालय है उनके ये मंत्री हैं श्री सुरेश राणा। अगले मंत्री हैं श्री भूपेंद्र सिंह चौधरी, तो ये हैं पंचायती राज। अगले हैं श्री अनिल राजभर, जो कि पिछड़ा वर्ग कल्याण एवं दिव्यांगजन शक्ति सशक्तिकरण के मंत्री हैं। ये जो विभाग है वो श्री अनिल राजभर के अधीन है। अगले हैं श्री राम नरेश अग्निहोत्री, इनके पास आबकारी और मद्य निषेध, जो आबकारी विभाग है उसके मंत्री हैं श्री राम नरेश अग्निहोत्री। ये तो कैबिनेट मंत्री हो गए, सभी हमने आपको बताया। अब चलिए थोड़ी एक न्यूज़ दे इम्पोर्टेंट आपको नोट देखना है। अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन की वजह से दो कैबिनेट मंत्री का निधन हो गया है। वो कौन-कौन से हैं? एक थे चेतन चौहान, जो कि सैनिक कल्याण, होमगार्ड्स और नागरिक सुरक्षा के मंत्री थे, और दूसरी थी कमला रानी वरुण, जो कि प्राविधिक शिक्षा की मंत्री थी। तो इन दो मंत्रियों का अभी निधन हो गया है। अभी कुछ ही समय पहले, कुछ ही दिन पहले इनका निधन हुआ है कोविड नाइन्टीन की वजह से। अब चलिए देखते हैं राज्य मंत्री। स्वतंत्र प्रभार उत्तर प्रदेश सरकार के जो राज्य मंत्री हैं उनके पास कौन सा विभाग है।
श्री उपेंद्र तिवारी, इनके पास है खेल, युवा कल्याण और पंचायती राज। दूसरे हैं श्री धर्म सिंह सैनी, इनके पास है आयुष, खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन। तीसरे हैं श्रीमती स्वाति सिंह, ये महिला कल्याण, बाल विकास एवं पुष्टाहार मंत्री हैं। अगले हैं डॉक्टर नीलकंठ तिवारी, ये पर्यटन, संस्कृति, धर्मार्थ कार्य और प्रोटोकॉल मंत्री हैं। अगले मंत्री हैं श्री कपिल देव अग्रवाल, इनके पास व्यावसायिक शिक्षा और कौशल विकास विभाग आता है। अगले हैं श्री सतीश द्विवेदी, जो कि बेसिक शिक्षा के मंत्री हैं। अगले हैं श्री अशोक कटारिया, इनके पास परिवहन विभाग और संसदीय कार्य संबंधित जो भी होते हैं वो श्री अशोक कटारिया के अधीन हैं। अगले मंत्री हैं श्री राम, श्री श्री राम चौहान, इनके पास में उद्यान, कृषि विपणन, कृषि विदेश व्यापार और कृषि निर्यात ये मंत्रालय आते हैं। अगले हैं श्री रविंद्र जायसवाल, ये स्टाम्प तथा न्याय स्टाम्प तथा न्यायालय शुल्क एवं पंजीयन इसके ये मंत्री हैं। तो दोस्तों ये थे सब जो हमने आपको बताया राज्य मंत्री और कैबिनेट मंत्री। विस्तार में हमने आपको बताया कि कौन से मंत्री के पास कौन सा विभाग है। आप लोग इनका वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और अच्छी तरह से आप इन्हें पढ़कर जाइए क्योंकि कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। और दोस्तों एक और बात आपको बता दूं कि जो हमने एक वीडियो डाला था कि कौन सी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, शायद वो आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए क्योंकि उससे भी क्वेश्चन पूछे गए थे। जैसे एक अभ्यर्थी से क्वेश्चन पूछा गया था कि लखनऊ किस नदी के किनारे है, और एक अभ्यर्थी से पूछा गया था कि राउरकेला जो शहर है वो किस नदी के किनारे है। तो इस तरह से कई क्वेश्चन पूछे गए थे और उस वीडियो में हमने आपको इस, अगर हम ऐसे ही वीडियो बनाते तो आपको याद करने में शायद कुछ दिक्कत होती, आप याद ना कर पाते। तो इस वजह से हमने स्लाइड्स के माध्यम से उसे ट्रिक के माध्यम से बहुत ही अच्छी ट्रिक बनाई है और आप अगर उसे एक बार देख लेंगे तो आपको दोबारा रिवीजन करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए और वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.